तेश में लोगडाउन के बाद गरीब और जरुरत मंदों के लिए दो वक्त की रोटी का जुगार भी मुश्किल हो गया है लेकिन केंदरो और राज्य सरकार लोगडाउन की पालना के साथ आमजन को दो वक्त की रोटी मोहिया कराने में पूरी कोशिश कर रही है खास बात ये है कि केंदरो बर राज्य सरकार के साथ सामाजिक संस्थाएं, एंजियो और अन्ने नेजी संस्थाएं भी ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आई है ऐसा ही नजारा देखने को मिला राजदानी के सिंधी केंप बस स्टेंड पर जहां A1 TV की पहल के बाद कई लोगों ने हाथ आगे बढ़ाए, गरीब और जरुरतमन लोगों के बीच भोजन वितरित किया बता दे कि A1 TV की पहल के बाद कई लोग सामने आये और इस पहल का स्वागत किया और अपने समर्तन का भी ऐलान किया जिसके बाद अब यह है भोजन वितरन कारेक्रम हपते बर चलाये जाएगा सरकार के साथ राइस्थान पुलिस है वो भी सामाजिक सरुकार आ रहे है और तमाम सामाजिक संगठन है जो भामाशा के रूप में सरकार की यहाँ पर मदद करते हैं के साथ साथ हाथ से हाथ मिलाते आ रहे हैं ताकि जुरत्मंद लोगों को खाने का वितरन क्या जासे कर उसी का एक नजीरा है अब दिन से काफी आवागमन बढ़ा उनका, तो उन लोगों के लिए खाने पेने की विवस्ता कर रहे हैं. यह अच्छी बात है कि लोग बाग अपनी जिम्मेदारी समझ रहे और अपनी भूहिका निवा रहे हैं तो जो पैदल जा रहे हैं मजदूर उनको लोग खाना पीना प्रोवाइड करा रहे हैं जिससे लोग भूखे ने अरे हैं सर आपने देखा होगा काफी समझ्या आ रही है लोग बहुत दूर से निकल के आ रहे हैं क्योंकि रोडवेज बशें चालू कर दिये हैं ताकि वो अपने गंतवेतत पहुंच सके उसके लिए तो आपको नहीं लग रहा है कुछ समझ्या हैं बहुत ज़्यादा निकल के आई ह हैं कुछ लोग व्यक्तिकत स्तर पर भी इनके लिए खाने पिने की विवस्ता कर रहे हैं जिससे इन लोगों की रा थोड़ी आशान हो सके आपने भी आज यहां पर वित्राशन है हमारे यह तो जब रास्तान गवर्मेंट की तरफ से लोग डाउन था उस दिन के बाद कंट एरिये में कोई आदमी भूखा नहीं सो रहा है कंटिनिवसली तीन चार पांच बंदे ऐसे हैं या सैंस्ता ऐसी हैं जो इन लोगों को खाना प्रोवाइड करा रही है तो बिल्कुल कोई भी व्यक्ति है जो जवरुत मंद है वो भूखा नहीं सोयोशी के चलते हैं पर पुलिस है विजो लगाता सामाजिक सरोका निवाते हुए हुने खाने कायां पर वित्रण कर रही है जो की अपने आप में बेहत काभीले तारिफ है केमरा परशन विजय मिश्रा के शाथ याजंदर शर्मा एवन टिवी निज्यापूर